मेरे भाई इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका का फर्स्ट टेस्ट मुकाबला कवर करेंगे। हम लोग का टेस्ट किस प्रकार से जा रहा है तो तमाम हमारे भाई को पता है। अब देखो इस मुकाबले में थोड़ा सा लक खराब रहा, जहां पर हम लोग सेम टीम जो मैं दिया था सत्तर हज़ार विन कर रहे थे, लेकिन पूजा वस्त्राकर जो फर्स्ट टीम था वहां पर हम लोगों ने मिसिंग किया। फिर भी आप देख सकते हो पाँच रैंक, हालांकि दो सौ आप देख रहे होंगे क्लेश बहुत ज़्यादा हुआ। अपना मेंबर हो आप लोग हो तो क्लेश होता है, क्या बात है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा मुकाबला भी देखोगे यहाँ पर भी जीएल लगभग विन, जो मैंने लास्ट प्लेयर आप लोगों को बोला कि किसी को भी ले सकते हो, वैसे फर्स्ट are Gaekwad, are Gaekwad को लिया, वन साइडेड विन हुआ, लेकिन किसी ने स्मृति मंधाना को ले लिए होंगे तो भैया वो भी जीएल विन। यानी दोनों टेस्ट मुकाबले में जीएल विन हो जाए और जीएल विन वाला कॉम्बिनेशन रहे तो इनसे बड़ा चीज़ क्या है। तो उम्मीद करेंगे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका में छोटा जीएल इन सब में रहता है, लेकिन इंडिया साउथ अफ्रीका वाले में बड़ा जीएल रहेगा। मिलके सारे भाई कोशिश करेंगे जीएल आना चाहिए यार। कोशिश जब जब हम लोगों ने मिलके किया, स्मॉल लीग मिनी जीएल तो दूर की बात, जीएल आता है, जीएल आएगा। तो मेरे भाई दोनों टीमों का प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देखेंगे। पिच रिपोर्ट सबसे ज़्यादा अहम रहता है टेस्ट में, और आपको पता है साउथ अफ्रीका में खेला जा रहा। लंबा चौड़ा मैं नहीं कि ये पिच रिपोर्ट, वैसे मैं क्लियरली आपको बताने वाला हूँ। प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन देखेंगे और टीम किस प्रकार से बनाना चाहिए। बारिश की भी आशंका है कि क्या नहीं है सारा कुछ, लेकिन मेरे भाई इस मुकाबले को खेल रहे हो वीक बेस वगैरह जो भी, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing eleven, यानी कि बेहतर से बेहतर, शानदार से शानदार टीम बनाने के लिए जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है मेरे भाई सारा कुछ टेलीग्राम चैनल पे ही प्रोवाइड करता हूं, तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है। जी हाँ मेरे भाई, हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं तो उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट पे लिंक होगा, उनकी सहायता से जुड़ोगे ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे और बिल्कुल फ्री का फायदा आप उठा सकते हो। तो मेरे भाई साउथ अफ्रीका का probable playing eleven Dean Elgar, Aiden Markram, T D Zorzi यहाँ से होना चाहिए, टेम्बा बावुमा, इनके अलावे D Bedingham, Kyle Verreynne, Marco Jansen, Keshav Maharaj, G Coetzee, Kagiso Rabada, Lungi Ngidi ये होने वाला है। अब देखो यहाँ से पता चलता है डेन एल्गर का ना रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। एडम मकरम यहाँ पर टेस्ट में ये ओपन करते हैं, काफ़ी मज़ेदार होगा। टी डी जोर्जी लगातार बढ़िया, इनका डोमेस्टिक रिकॉर्ड भी देखोगे गजब का करके आ रहा है। जी कोटजी पे नजर होगा, मार्को जानसेन पे नजर होगा, कगिसो रबाडा, लुंगी नगिरी। आपको मैं बताता हूँ क्यों नजर होगा। साउथ अफ्रीका के पिच में फास्ट गेंदबाज को बहुत ज़्यादा मदद मिलता है, बाउंस रहता है, आपने देखा होगा इंडिया जब 2021 में गया था वहां पर क्या हुआ था, फास्ट गेंदबाज को मदद। वैसे इंडिया का जो क्वालिटी स्पिनर है वो कुछ हद तक मदद करेगा। चौथे और पांचवें दिन हेल्प मिलेगी और पहले और दूसरे दिन जो है बारिश की आशंका है, तो थोड़ा सा ये भी बात को नज़र रखना है। रोहित शर्मा वर्ल्ड कप गजब कर रहे थे, क्या ये टेस्ट में बेस्ट कर पाएगा? वाई जायसवाल, शुभमन गिल, विराट कोहली आएंगे, श्रेयस अय्यर, लोकेश राहुल, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर दोनों इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि शार्दुल ठाकुर बल्लेबाजी भी कुछ हद तक करते हैं। जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज पे नजर रख रहा टेस्ट का बेस्ट। प्रसिद्ध कृष्णा ऊंचे कद का गेंदबाज है भाई और अच्छे लय में भी दिखाई देते हैं। तो मेरे भाई 2022 में दोनों टीम आपस में मुकाबला खेला गया था, केपटाउन में ये मुकाबला खेला गया था। इंडिया ने पहले बल्लेबाजी का विराट कोहली उनासी, चेतेश्वर पुजारा तैंतालीस, बाकी देखो बल्लेबाजी करना कितना मुश्किल था। विकेटें कौन लेके भाई? कगिसो रबाडा चार विकेटें, डी ओलिवर एक विकेटें, मार्को जानसन तीन विकेटें, लुंगी एंगिडी एक विकेटें, केशव महाराज एक विकेट, यानी दस में एक विकेटें स्पिनर ले जाता है। अब यहाँ से साउथ अफ्रीका के बल्लेबाजी में के पीटरसन बहत्तर, इनके अलावा टेम्बा बवुमा अट्ठाईस। इंडिया की गेंदबाजी देखिए जब पांच विकेट जसप्रीत बुमराह ले जाते हैं, उमेश यादव दो विकेट, मोहम्मद शमी दो विकेट, शार्दुल ठाकुर एक विकेट, यानी दोनों इनिंग मिलाकर उन्नीस विकेट जो है वो फास्ट गेंदबाज ले जाता है। अब तीसरा इनिंग यानी सेकेंड इनिंग देखा जाए, ऋषभ पंत यहाँ पर शतक जड़ देता है भाई। ऋषभ पंत कब फिट होगा ये भी देखना दिलचस्प। Kagiso Rabada, Marco Jansen, Lungi Ngidi यानी मिलकर दस विकेट ले जाता है भाई। साउथ अफ्रीका बल्लेबाजी करने आते के पीटरसन यहाँ पर बिरासी, इनके अलावा are wander Dussen इकतालीस, टेम्बा बवुमा बत्तीस। इंडिया की गेंदबाजी में तीनों फास्ट गेंदबाज विकेटें ले गए, यानी दोनों पारी चारों पारी मिलाकर सिर्फ दो विकेटें जो है, सॉरी एक विकेट स्पिनर ले गए, वो भी केशव महाराज। इनके अलावा दोस्तों अगला मुकाबला देखा जाए, दूसरा मुकाबला ये भी खेला गया था, ये जोहान्सबर्ग यानी साउथ अफ्रीका में ही खेला गया था। इंडिया ने पहले बल्लेबाजी किया, केएल राहुल 50 जड़ दिया, इनके अलावा आर अश्विन ने छियालीस जो कि हाईएस्ट स्कोरर रहे। गेंदबाजी मार्को जानसन चार विकेट, डी ओलिवर तीन विकेट, कगिसो रबाडा तीन विकेट ले गए। साउथ अफ्रीका की यहाँ पर देखी जाए बल्लेबाजी में के पीटरसन बासठ, इनके अलावा टेम्बा बवुमा इक्कीस। बाकी गेंदबाजी इंडिया की तरफ से शार्दुल ठाकुर सात विकेट लगे भाई, कमाल की गेंदबाजी की। मोहम्मद शमी दो, जसप्रीत बुमराह एक। इंडिया की सेकेंड इनिंग देखी जाए, चेतेश्वर पुजारा ने अर्धशतक लगाया, अजिंक्य रहाणे ने अर्धशतक लगाया, हनुमा विहारी ने चालीस की अच्छी इनिंग खेली। शार्दुल ठाकुर सात विकेट लेने के बाद अट्ठाईस रन भी बनाए, सात चौके अट्ठाईस, यानी रन भी चौगुना कर गए। Lungi Ngidi, Marco Jansen, Kagiso Rabada, D Olivier. आप देख रहे होंगे मार्को जानसेन लगभग तीन विकेट हर मैच में ले जा रहा है, तो थोड़ा सा नजर रखना है। डेन एल्गर छियानवे, एडम मकरम इकतीस, are wonder Dussen चालीस, इस प्रकार से रहा स्कोरर। बाकी अश्विन को एक विकेट, ठाकुर और शमी भी एक एक विकेट ले गए।
तो मेरे भाई साउथ अफ्रीका जो अपना लास्ट टेस्ट मुकाबला जो है यहाँ पर विन करके आ रही, किनके खिलाफ खेला था? वेस्ट इंडीज के खिलाफ। वेस्ट इंडीज टेस्ट में बेस्ट नहीं मानी जाती, तो इस प्रकार से रहा। ज़्यादा मैं जिक्र नहीं करूंगा, ज़्यादा टाइम भी मैं नहीं लूंगा, सिर्फ मैं ये दिखाऊंगा कि किस प्रकार जी कोटजी तीन विकेटें जो कि हाईएस्ट ले गए, बाकी टेम्बा बवुमा एक सौ बहत्तर मार गए जो कि ये भी हाईएस्ट ले गए कर गए। बाकी यहाँ से वेस्ट इंडीज़ के अगली इनिंग में तीन विकेटें फिर से इस हार्मर जो कि स्पिन गेंदबाजी केशव महाराज को भी दो मिला था। इंडिया भी अपना लास्ट मुकाबला वेस्ट इंडीज के खिलाफ टेस्ट खेल के आया, जहां पर मैच जो है ड्रॉ करार कर दिया गया। यहां पर इंडिया के बल्लेबाजी में रोहित शर्मा 80, विराट कोहली 121। तो वेस्ट इंडीज की गेंदबाजी की तार धार के सामने इंडिया तो अच्छा कर गया, यहाँ पर देख सकते हो। बाकी आप कुछ नहीं देखेंगे, जो इंपॉर्टेंट है वो है कॉम्बिनेशन। जी हाँ मेरे भाई कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले कि यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन देता हूं। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो इंस्टा पे मैसेज करो, मैं वहां पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूं, वो भी बेहतर तरीका से। चलिए यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन पे देखा जाए, लोकेश राहुल, के भैरेमन, के श्रीकर भरत, तो मैं यहाँ से के भैरेमन को पिक करूंगा। अनुभव है, लोकेश राहुल बुरा नहीं, आप जा सकते हो। विराट कोहली, डेन एल्गर हमारे टीम पे आएगा, टेम्बा बवुमा खेलेगा, उनके ऊपर जाएंगे, एडम मकरम आएगा। बाकी यहाँ से रविंद्र जडेजा, रविंद्र चंद्र अश्विन, लेकिन यहाँ से मार्को जानसेन, शार्दुल ठाकुर हमारे टीम पे होगा। जसप्रीत बुमराह, कगिसो रबाडा, मोहम्मद सिराज, इनके अलावा जी कोटजी हमारे टीम पे होगा। अब देखो एन बर्गर, लुंगी एंगिडी में से जो खेलेगा उनके साथ मैं जाने वाला लुंगी एंगिडी। अब यहाँ से मैं सोच रहा हूँ कि एक बल्लेबाज और कम करके एक एक्स्ट्रा गेंदबाज ले लूँ। अब किनके साथ, यहाँ पर देखो मैं यहाँ से फिलहाल के लिए एडम मकरम के ऊपर भी मैं ड्रॉप करूंगा। यहाँ पर रविंद्र जडेजा कुछ हद तक स्पिन देगा और अश्विन भी ठीक ठाक है, लेकिन थोड़ा सा देखना होगा स्पिनर को कम मदद मिलता है, लेकिन अश्विन कुछ हद तक बल्लेबाजी भी कर लेगा। पी कृष्णा बहुत ज़्यादा मन है, लेकिन क्या ये कर पाएगा, इनकी गेंदबाजी देखोगे, डोमेस्टिक रिकॉर्ड देखो काफ़ी बढ़िया है। फिलहाल के लिए हमारा ये टीम बनता है, कैप्टन हमारा मार्को जानसेन हो जाता है, बीसी हमारा यहाँ से शार्दुल ठाकुर हमारा बीसी होगा। तो मैं इस प्रकार से फिलहाल टीम बनाया हूँ, इन्हीं के साथ मैं जाने वाला हूँ। लाइनअप के बाद कुछ चेंज होगा, हमारे टीम पे भी एक दो परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। तो मेरे भाई फिलहाल के लिए ये टीम सेव कर लो। भगवान से आशा करेंगे हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए। आप लोग भी मिलकर भगवान से दुआ करो कि हम लोगों का ये मुकाबला अल्ट्रा क्लीन स्वीप जाए, मिलके पैसा छापे, कमाए और जोरदार खेलते रहे Domestic Playing11 के साथ। धन्यवाद।